गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज की इस ऑनलाइन क्लास में हम लोग देखने वाले हैं lesson-15, जो कि है The Glorious Whitewasher. That means कि एक प्रसिद्ध सफ़ेदी करने वाला, यानी कि पुताई करने वाला, राइट। तो जो दीवार को पुताई करते हैं या फिर किसी भी चीज़ को रंगने वाला, राइट। तो चलिए हम लोग देखते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से। How do you get help when you have lot of work, right. How do you get help when you have a lot of, जब आपको बहुत ही ज़्यादा काम रहता है तो आपको किस तरह से हेल्प मिलता है, कैसे आप हेल्प मिलता है, राइट। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। It was Saturday morning and, क्या लिखा हुआ है, it was Saturday morning and all the summer world was bright. क्या कह रहा है कि यह शनिवार की सुबह थी। इट वॉज सैटरडे मॉर्निंग, यह शनिवार की सुबह थी। एंड और सभी ग्रीष्म, है ना, सभी ग्रीष्म संसार चमकीला व ताज़ा था। Was bright and fresh, bright and fresh, जो गर्मी के दिनों में, है ना, सैटरडे सुबह था और समर वर्ल्ड, समर वर्ल्ड यानी कि ग्रीष्म के इस संसार में, है ना, सभी चीज़ क्या था, चमकीला और ताज़ा था। आगे, there was a song in every heart, वहाँ सभी के दिल में एक गीत था। क्या था? There was cheerfulness in every face and spring in every step, सभी चेहरे में प्रसन्नता थी, प्रसन्नता थी तथा हर कदम पर एक खुशी थी, राइट। एवरी स्टेप लिखा हुआ है, right, face and spring in every step, और जो भी स्टेप था, जो भी हर कदम कदम पे जैसे बोलते हैं ना कि खुशी है। अब चलिए यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है the blooms filled the air, right, कलियों ने वायु को भर दिया था, राइट। आगे देखिए कार्डिफिल, है ना, Cardiff hill was green with veggie vegetation, लिखा हुआ है कि कार्डिल पहाड़ी वनस्पति से हरी भरी थी। कार्डिल पहाड़ी जो थी वो वनस्पतियों से हरी भरी थी। अब आगे देखिए इसमें क्या होता है। आगे लिखा हुआ है क्या कि Tom appeared on side wall with bucket. Tom नाम का एक व्यक्ति है जो अपीयर होता है एक सफ़ेद रंग की बाल्टी को लेकर के, ठीक है।
Tom appeared on the side wall with a bucket, ठीक है, of white wash and long handed brush. Tom एक बाल्टी, टॉम एक बाल्टी सफ़ेद रंग, लंबे हत्थे वाला ब्रश के साथ, राइट, के साथ बाहरी दीवार के सामने आया, ठीक है। अब आगे देखते हैं, ही, ही surveyed, surveyed the fence and all gladness left him. उसने घेरे का निरीक्षण किया, है ना, उसने सर्वे किया। यहाँ पे ध्यान दो क्या लिखा हुआ है, ही सर्वेड, सर्वेड, राइट, उसने निरीक्षण किया घेरे का, the fence, है ना, उसने घेरे का निरीक्षण किया, and all gladness left him, और उसकी सारी खुशी जाती रही, और उसकी सारी खुशी जाती रही। अब आगे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है क्या कि it was the thirty yards broad fence, यह तीस गज चौड़ा था, तीस गज चौड़ा, नाइन फीट हाइट और नौ फीट ऊंचा था, ठीक है। तो इसका मतलब दीवार था जी, दीवार के चारों तरफ घूम के देखा क्योंकि वो उसी के सामने आया था। अब आगे बढ़ा था, ठीक, दीवार काफ़ी बड़ा था। आगे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि स-, अ, साइंग, साइनिंग the ड्रिपेड, साइनिंग, यहाँ पे मैं एक बार क्लियर करता हूँ, sighing he dipped his brush and padded it along the topmost plank, did it again. गहरी आह भरते हुए, गहरी आह भरते हुए वह अपना ब्रश डुबोया तथा लकड़ी के तख्ते के सबसे ऊपरी सिरे पर चलाया, राइट, लकड़ी के सबसे ऊपरी सिरे पर चला, चलाया। अब आगे did it again, यानी कि उसने यह पुनः किया, फिर से दोबारा किया। After repeating the job two और three times he sat on a tree log. दो या तीन बार दोहराने के बाद वह एक पेड़ की लकड़ी के लट्ठे पर बैठ गया, ठीक है, पेड़ के लकड़ी के लट्ठे पर बैठ गया। अब चलिए यहाँ से देखते हैं कि और क्या होता है स्टोरी में। यहाँ पे लिखा हुआ है कि why did Tom sit on the log after repeating the job two और थ्री टाइम्स। जो टॉम था वो क्यों लकड़ी के, अ, जो लकड़ी का क्या था वो लॉग था, है ना, लकड़ी का जो लट्ठा पड़ा हुआ था वहाँ पे, उस पर क्यों बैठ गया दो, दो से तीन बार ब्रश करने के बाद, पेंट करने के बाद, ठीक है। तो देखो यहाँ पे मैं यहाँ पे एक बार थोड़ा सा एंजॉय करता हूँ। देखो कैसे पेंट कैसे करेंगे ना, देखो पेंट कैसे करेंगे, ये देखो ये पेंट हो रहा है, है ना। तो एक बार ये, ये एक बार ऐसे पेंट किया, फिर किया, फिर किया, तो दो तीन बार किया, उसके बाद वो क्या हो गया, ये भाई साहब यहाँ बैठ गए। समझ में आ रहा है आपको? तो ये मैंने आपको बताया कि किस तरह से वो पेंट <laughs> करने के बाद बैठ गया, ठीक है। तो ये तो एक छोटा सा मैं आप लोग के साथ में वो कर रहा था ताकि मन लगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आगे इस स्टोरी में क्या होता है। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कि जिम, एक Jim came skipping out at the gate with a tin pail, ठीक है। He was going to bring water from the, hmm, क्या लिखा हुआ है, Jim came skipping out at the gate with a tin pail. Jim एक टीन के डब्बे के साथ कूदते हुए गेट पर आया। He was going to bring water, वो कहाँ जा रहा था, पानी लेने जा रहा था, है ना। कहाँ से, फ्रॉम the town pump, नगर का जो पंप था वहाँ से पानी लेने जा रहा था, ठीक है। Tom always hated his work to bring water from the town pump. Tom को नगर के पंप से पानी लाने का काम अच्छा नहीं लगता था। टॉम को, टॉम को किसका काम अच्छा नहीं लगता था, जिम का, कि वो नगर के टंकी से पानी ला रहा है, है ना, नगर के पंप से पानी ला रहा है, ठीक है, ठीक। अब आगे देखिए यहाँ पे क्या होता है, he that, he that there was company at the pump. वह जानता था कि जिम एक या दो घंटे बाद वापस आएगा, राइट। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, सॉरी यहाँ से फ्रॉम the, sorry मैं थोड़ा सा एक लाइन ज़्यादा चला गया। Going to water pump, Tom always water from the Tom pump. हम्म, यहाँ से he knew that Jim should come back after one और टू our. उसको पता था कि जिम जो है एक से दो घंटे के बाद ही वापस लौटेगा। He knew that Jim come, Jim should come back Jim should come back after one or two hour, यानी कि एक से दो घंटे के बाद ही आएगा। But Tom remembered, but Tom remembered, पर टॉम को याद किया, पर टॉम ने याद किया, बट टॉम रिमेंबर्ड, पर टॉम ने याद किया दैट कि there was company at pump, there was company, Tom ने याद किया कि वहाँ पंप, बट टॉम रिमेंबर्ड, एक मिनट, हाँ, but Tom remembered that there was company at the pump, पर टॉम ने याद किया कि वहाँ पंप पर साथी थे, है ना। कंपनी मतलब होता है कि साथी, ठीक है। जैसे कभी-कभी हम लोग बोलते हैं, खाते रहते हैं तो आ जाओ कंपनी देना, यानी कि आ जाओ साथ देना, समझ में आ रहा है ऐसे, ठीक है। तो कंपनी, अ, वहाँ पे साथी थे, टॉम को याद आया। अब चलिए यहाँ पे देखते हैं, white and negro boy and girls were always waiting their turns, right, turns and resting, trading, uh, play things, quarrelling and fighting. अब देखिए क्या, क्या यहाँ पे बोला जा रहा है कि गोरे तथा काले लड़के और लड़कियाँ हमेशा मोड़ पर, है ना, ठीक, हमेशा मोड़ पर उसकी प्रतीक्षा करते, आराम करते, खेलने की चीज़ें बदलते, झगड़ते तथा लड़ते, राइट। यहाँ पे देखो, while the negro boy and the girls were always waiting their turns, है ना, resting, trading, trading, play things, quarrelling and fighting. वहाँ पे क्या करते थे वे लोग, कहाँ पे, पंप पे जी। अब चलिए आगे देखते हैं। टॉम कॉल्ड जिम, टॉम ने किसको बुलाया, जिम को बुलाया। I will fetch the water if you will whitewash some. Oh no said Jim. Tom ने जिम को बुलाया, मैं जाकर पानी लाऊँगा यदि तुम कुछ पोताई करो, ठीक है। टॉम ने किसको बुलाया, जिम को। टॉम ने जिम को बुलाया, बोला कि मैं पानी तुम्हारा ला देता हूँ, तुम मेरा कुछ पोताई कर दो, ठीक है। तो जिम ने कहा कि ओ नो, जिम ने कहा कि ओ नहीं नहीं नहीं, जिम ने कहा नहीं बिल्कुल नहीं नहीं।
Jim I will give you a marble. Jim ने कहा कि मैं तुम्हें एक मार्बल, मार्बल मतलब जो कंचा खेलते हैं ना आप लोग, गोली, उसको वो है, ठीक है। तो Jim I will give you a marble, मैं तुम्हें एक गोली दूंगा। Even I will show you my sore toe, even मैं तुम्हें अपने पैर के अंगूठे का छाप भी दिखाऊंगा, है ना। और वो बोला कि मैं तुम्हें अपने पैर के अंगूठे का छाप भी दिखाऊंगा। अब आगे देखिए क्या होता है। Jim was only human, Jim केवल मनुष्य था। This attraction was too much for him, यह जो आकर्षण था उसके लिए पर्याप्त था। अब आगे देखिए क्या होता है। He put down his pail, उसने अपना डिब्बा नीचे रख दिया। Took the marble and bent down to see the sore toe, right. उसने अपना डब्बा नीचे रख दिया और गोली ले ली, मार्बल ले लिया और पैर के अंगूठे का घाव देख, देखने नीचे झुका, ठीक है, क्योंकि उसके पैर में हो सकता है घाव होगा। आगे बट लो, बट लो, किंतु आश्चर्य से, in a moment Tom was flying in the street, in a moment Tom was flying in the street with his pail. एक ही क्षण में टॉम उसके घड़े के साथ तेजी से गली में दौड़ रहा था। एक ही क्षण में, मतलब वो जैसे ही वो ऐसे, तो एक ही क्षण में टॉम उसके घड़े के साथ, टॉम उसके घड़े के साथ तेजी से गली में दौड़ रहा था, ठीक। तो what is the meaning of flying in the above sentence. अब यहाँ पे बोल रहा है कि फ्लाइंग का मतलब क्या है, यहाँ पे उड़ने लगा नहीं, दौड़ने लगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए टॉम वाज वाइट विशिंग, क्या लिखा हुआ है, Tom was whitewashing showing all his happiness. Tom was whitewashing, Tom पोताई कर रहा था, है ना, टॉम पोताई कर रहा था, अपनी सारी प्रसन्नता दिखा रहा था। Little Ben was making, little Ben, little Ben was making noise with his toy things a ling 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 ling, ठीक है। बोल रहा है कि छोटा बेन अपने खिलौने के साथ शोर मचा रहा था, टिंग लिंग लिंग बिंग टिंग ऐसे कुछ बोल रहा था। अब आगे देखिए इसमें क्या होता है।
Tom paid no attention, Tom ने ध्यान नहीं दिया। Ben went up to Tom with the apple he was eating. Ben, Ben ने क्या किया, टॉम के पास सेब फल जो वो खा रहा था, है ना, खाते के साथ वो गया वहाँ पे। अब आगे देखिए, Tom mouth watered for the apple. Tom का जो माउथ था, वाटर, माउथ वाटर मतलब मुंह में पानी आ गया, यानी कि लालच आया। जैसे आप सबसे, अ, फेवरेट अगर आपका चिकन होगा या मटन होगा या फिर मछली होगा या फिर जो आपकी फेवरेट डिश बनी रहती है घर में, राइट, तो उस दिन आपको पहले से ही क्या आता है, माउथ वाटर, वाटरिंग करता है, यानी कि पहले से ही, अ, जी ललचने लगता है, है ना, तो उसी को माउथ वाटरिंग बोलते हैं। तो माउथ वाटरिंग यहाँ पे किसके लिए हो रहा है, एप्पल के लिए हो रहा है, ठीक है, है ना। मुंह में पानी आ रहा था टॉम को क्योंकि एप्पल खा रहा था कौन, Ben, right. Ben said hello, Ben ने क्या कहा, hello, hi, you are working, तुम काम कर रहे हो। टॉम, ओ, टॉम ने कहा ओ it is you, यह तुम हो। Did not notice, ध्यान नहीं दिया। Which work you said, कौन सा काम तुमने कहा, कौन सा काम तुमने कहा। अब चलिए यहाँ पे देखते हैं, राइट। तो मुझे ऐसा लगता है कि यहीं पे इस स्टोरी को अभी रोक देता हूँ, राइट। तो ये part-1 है आपके लिए और मैं आपको टास्क दे देता हूँ एच डब्ल्यू कि आपको करना क्या है, आपको रीडिंग स्किल, है ना, आपको करना क्या है, आपको रीडिंग स्किल करना है। और जिस तरह से हमने रीडिंग स्किल किया है, जिस तरह से प्रत्येक सेंटेंसेस को हमने अनुवाद किया है, राइट, तो उसी तरह से आपको क्या करना है, प्रत्येक सेंटेंस को ट्रांसलेट करना है हिंदी में, राइट। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, अगले नेक्स्ट, नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।